नमस्कार दोस्तों, साथियों, मित्रों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। हम इस वीडियो में आपके डिस्कस करने वाले हैं types of chemical reactions. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, ना कि ये आपकी chemistry के लिए इंपॉर्टेंट है, आपके फिजिकल मतलब आपके एक एक्चुअल रियल लाइफ में भी ये काफ़ी ज़रूरी टॉपिक हो जाता है दोस्तों, types of chemical reaction. या, यानी कि आपको पता होने चाहिए कि जो केमिकल्स होते हैं, आप जैसे chemistry में बहुत सारे केमिकल्स आप पढ़ते होंगे अपने अपने science के बुक्स में या फिर आपने प्रैक्टिकल्स में भी यहाँ chemistry के अंदर आपने तरह तरह के यहाँ पर जो केमिकल्स सुने हैं, उन आपको ये पता होना चाहिए कि तरह तरह के जो केमिकल्स होते हैं, चाहे वो कोई सा भी केमिकल हो सकता है दोस्तों, तो उनसे क्या क्या reactions हो सकती हैं, जैसे कि कार्बन हो सकता है, ऑक्सीजन, मैग्नीशियम, क्लोरीन और कोई सा भी कोई सा भी दोस्तों यहाँ पर जो भी आपके केमिकल होते हैं वो केमिकल से क्या रिएक्शन होती है और वो रिएक्शन जो होती है उससे क्या चीज़ें बनती हैं ये आपको अभी तक नहीं पता है। तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी खास होगा, आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं इस वीडियो में डिस्कस कर रहा हूँ आपसे types of chemical reactions. आपको ये जो reactions हैं दोस्तों हम जो आज पढ़ने वाले हैं, ये आपको chemistry के बुक में, स्पेशली आपके एन सी आर टीज़ के बुक में, अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर आपको science के chemistry सब्जेक्ट में नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ जैसी क्लासेस में, और अगर बात करें तो सिक्स टू एट में भी कुछ chemical reactions वहाँ पर भी आपको दिख जाती हैं। मैं मेनली आपको ये कहना चाहता हूँ, ये टॉपिक ना कि सिर्फ एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से, एक रियल लाइफ में, एक डेली लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये टॉपिक। अगर आपको केमिकल के बारे में पता है, नॉलेज है, तो आप ये समझ पाएंगे कि अगर इन दोनों केमिकल, जैसे कि दो या दो से ज़्यादा जो भी केमिकल होंगे आपके, उनको मिला के क्या बनने वाला है वो आपको पता लग जाएगा पहले ही। दूसरा क्या है, और इससे आपको ये भी पता लगेगा कि वो जो बना है वो किस प्रोसेस से बना है, उसको उस रिएक्शन का नाम क्या है। जैसे कि हम जानते हैं कि हम जब एडिशन, एडिशन करते हैं, यानी मैथमेटिक्स करते हैं, जब हम जब टू प्लस फोर कर रहे हैं तो सिक्स आ रहा है, तो ये जो हम बीच में प्लस का साइन है वो यहाँ पर बता रहा है कि हम यहाँ एडिशन कर रहे हैं, तो एक एडिशन का प्रोसेस होता है। सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर जब कोई केमिकल बना रहे हैं, एक से ज़्यादा केमिकल्स को यूज़ करके नया केमिकल बना रहे हैं, तो वो किस बेस पर बन रहा है, उसका नाम क्या होगा, उस, उसको हम रिएक्शन कहते हैं। तो वो कौन सी रिएक्शन है ये भी आपको समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि अगर टू और फोर को प्लस कर रहा हूँ तो ये जो प्लस हो रहे हैं नंबर, ये आपके मल्टीपल्स ऑफ टू हो सकते हैं या फिर टू के टेबल में आने वाले नंबर्स हो सकते हैं। तो इस ही तरीके से दोस्तों यहाँ पर reactions होती हैं। रिएक्शन में कुछ ज़्यादा अलग नहीं होता है, reactions में केमिकल आ जाते हैं। chemical reactions की बात करें तो स्पेशली अगर हम बात करें यहाँ पर, ये आपको स्कूल्स में तो पढ़ाए ही जाते हैं, कॉलेजेस में भी जब आप अपने मास्टर डिग्रीज या अपने हायर लेवल के क्वालिफिकेशंस को कर रहे होते हैं तब भी आपको ये चीज़ें बताई जाती हैं, जिससे कि आपको पता रहे कि कौन सी केमिकल्स को मिला के क्या केमिकल बनेगा और वो कौन से रिएक्शन है। तो ये काफ़ी बार क्वेश्चंस भी आते हैं, तो इस टॉपिक को डिस्कस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको हम इस वीडियो में कवर कर रहे हैं कि टाइप्स ऑफ reactions, कि कितने तरीके के reactions होते हैं, chemical reactions, वो हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए, आप जो भी chemical reactions आगे सुनते हैं अब वो इन्हीं के पार्ट होंगे। सपोज मानिए आप रिडॉक्स रिएक्शन सुनते हैं या कोई दूसरे कोई रिएक्शन सुनते हैं, तो वो reactions जो हैं वो इन्हीं के पार्ट है, यही reactions के वो सब टॉपिक्स हैं। ऐसे आप कहेंगे कि यार आपने जो chemical reactions बताए वो जो हमने सुने वो कुछ और है और ये कोई और है, तो वो जो आप नए रिएक्शन सुन रहे हैं ना दोस्तों, वो यही reactions है, कुछ अलग नहीं है। और ये बात इसलिए भी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि कभी कभार रिएक्शन की जगह जो है अपोजिट रिएक्शन हो जाने के कारण केमिकल्स के वजह से काफ़ी सारे जो है अलग-अलग सिचुएशंस हो सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आप समझ नहीं पाएंगे भाई क्या-क्या हो सकता है। केमिकल्स अगर आपने गलत तरीके से भी उनको यूज़ करा तो वो भी काफ़ी एक, अ, बहुत ही एक ऐसा विषय हो जाएगा जिसको ना ही डिस्कस करें तो सही रहेगा। तो ऐसा हो जाता है जब आप केमिकल्स के बारे में समझते हैं, तो इसीलिए केमिकल्स की नॉलेज होना काफ़ी ज़रूरी है। तो हम यहाँ पर टाइप्स ऑफ रिएक्शन समझने वाले हैं, हम प्रेजेंटेशन के जरिए समझेंगे पूरी चीज़ें, एक एक चीज़। आप इस वीडियो को ध्यान से देखना, आपको समझ आ जाएगा कौन कौन से केमिकल्स होते हैं। ये एग्जाम में ज़रूर आते हैं, आपके एग्जाम से इंपॉर्टेंट तो है ही और डेली लाइफ में भी इंपॉर्टेंट है। चलिए हम आगे चलते हैं। सपोज मैं आपको बता दूं, ये, ये जो है पूरे दुनिया में इंपॉर्टेंट होते हैं। अब ऐसा नहीं है कि मैं इसमें, इसमें ये जो टॉपिक है ये हर जगह पढ़ाया जाता है। अब मान लीजिए देश विदेश हर जगह पे, रसी-, रसिया में भी, चाइना में भी, इंडिया में भी और अमेरिका में भी, यूक्रेन, इजराइल, इजिप्ट, कोई सा भी देश तो देश हो दोस्तों, कोई सी भी जगह हो, केमिकल्स जो है वो ऐसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जिसको हर स्कूल्स में भी पढ़ाया जाता है। तो ये आपके लिए, अ, थ्रू आउट और पूरे वर्ल्ड के लिए टॉपिक रहेगा। This topic is very important for the whole world. तो, तो हम आगे चलते हैं इसके अंदर। मैं, मैं समझ सकता हूँ जिनको इंग्लिश समझ आती है तो वो उनको समझने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है इस वीडियो में, अ, लेकिन हम इसको हिंदी के प्रेफरेंस रख के डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को, क्योंकि ये टॉपिक जो है इम्पॉर्टेंट तो है ही, लेकिन अगर हम जैसे समझें कि ज़्यादा लोग जो समझना चाहते हैं वो हिंदी में समझना चाहते हैं इस टॉपिक को, इस वजह से हम इसको हिंदी में डिस्कस करेंगे। चलिए हम आ गए प्रेजेंटेशन की तरफ आ चुके हैं। प्रेजेंटेशन में आप देखेंगे टाइप्स ऑफ reactions की बात कर लेते हैं। सिंथेसिस, सिंथेसिस reactions होती हैं ये, मतलब ये अब इसमें सिंथे, अब ऐसा नहीं है कि आप एक ही दो तरीके के केमिकल होंगे सिर्फ उनको मिला, मिलाने से जो है यही रिएक्शन बनेगी, सिंथेसिस रिएक्शन बनेगी। नंबर ऑफ केमिकल्स हो सकते हैं दोस्तों जो सिंथेसिस reactions को बनाए। तो सिंथेसिस रिएक्शन के अंदर बहुत सारे केमिकल्स आ सकते हैं। आपको समझना यह है कि सिंथेसिस रिएक्शन का अलग प्रोसेस होगा, बाकी reactions का अलग प्रोसेस होगा। सिंथेसिस रिएक्शन जो है decomposition reaction, single displacement reactions, तभी आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं reactions लिखा है, यानी कि यहाँ पर ये जो लिखा है reactions है, मतलब कि एस भी आ रहा है उसके आगे। फिर आ जाता है, अ, single displacement reaction, double displacement, उसके बाद combustion reactions. तो हम समझेंगे एक एक को सबसे, और you need to be able to identify each type, हमें जो है ज़रूरत होगी एक एक चीज़ को समझने की। यहाँ पर सबसे पहले आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जैसे कि आप देखते हैं सिंथेसिस रिएक्शन हमारा पहला टॉपिक है, यानी कि हमारा फर्स्ट टॉपिक, ये हमारा फर्स्ट टॉपिक है और फर्स्ट ही रिएक्शन है जिसका नाम है सिंथेसिस। इसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एग्जाम्पल समझते हैं सिंथेसिस रिएक्शन का। जैसे कि आपने मान लीजिए कार्बन जो होता है, कार्बन और ऑक्सीजन, तो हमने अगर ऑक्सीजन के अगर दो मोल, दो मॉलिक्यूल हो जाएंगे तो वो ऑक्साइड कहलाएगा। अगर बात करें यहाँ पर ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल और कार्बन, तो ये हो जाएगा co2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। आप देख सकते हैं सी, सी का एक मोल मॉलिक्यूल दिख रहा है आपको, दो मॉलिक्यूल आपको जो सर्कल में दिख रहे हैं मॉलिक्यूल हो जाते हैं, दो आपके ऑक्सीजन के हैं, तो टोटल यहाँ पर आ जाएगा co2। यहाँ पर बॉन्ड जो बनाते हैं कार्बन आ जाता है बीच में, दोनों ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स के बीच में कार्बन आता है और फिर उसके बाद ही ये co2 बनता है। आपको समझना है कि कैसे बनता है, आपको बताना चाहूँगा। जो ऑक्सीजन है उसके एक एक मॉलिक्यूल और कार्बन का एक, तो ये मिलके आपके कार्बन डाइऑक्साइड बना देते हैं। जनरल की आप देख सकते हैं, जनरल हम समझ सकते हैं, जनरली अगर कैसे समझना है, जैसे कि एक अलग से केमिकल लिया ए, दूसरा केमिकल लिया बी। अब ये ए बी इसलिए बोला है, मान लीजिए जो बी रहेगा वो ए, ए जैसा नहीं होना चाहिए, दोनों अलग केमिकल होने चाहिए, तो जो बनाएंगे वो ए बी बनाएंगे। सिंथेसिस रिएक्शन के अब हम आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल हम यहाँ पे इमेज से समझेंगे। सपोज देखिए यहाँ पर हमें दिया गया है पोटेशियम, हमें एक जो है एक यहाँ पर दिया गया है, इसके अंदर इस ग्लास के अंदर दिया गया है पोटेशियम, और इसके अंदर इस, इस जो ये जो जार सा दिख रहा है दोस्तों, इसके अंदर आपका है क्लोराइन। क्लोराइन की बात करते हैं C L two, C L two chlorine हो जाएगा, मतलब क्लोराइन, क्लोरीन जो होता है जिसको हम क्लोराइन भी बोल रहे हैं यहाँ पर, उसके दो मॉलिक्यूल और पोटेशियम का एक, पोटेशियम के भी दो, तो आप देख सकते हैं दोनों जो मिलेंगे, पोटेशियम को हम के से लिखते हैं और क्लोराइन को सी एल टू से लिखते हैं। अब बात करते हैं अगर ये दोनों मिलते हैं तो यहाँ पे आपका पोटेशियम क्लोराइड बनेगा, यानी के सी एल बन जाएगा। इसको बैलेंस करना जरूरी होगा रिएक्शन को, तो इस वजह से यहाँ पर दो सी एल के और दो पोटेशियम की वजह से यहाँ पर टू आ गया है, तो पोटेशियम क्लोराइड जो आपका बनता है वो आपका ऐसा दिखता है, और ये पोटेशियम क्लोराइड जो आपका है वो इस तरीके से आपको दिखेगा।
प्रैक्टिस की बात करते हैं, यहाँ पे हम कुछ प्रोडक्ट्स आपको दिखा रहे हैं, आप इसमें बताइएगा कि क्या आने वाला है। सपोज मानिए ये है सोडियम और ये है क्लोरीन है, तो जो नेक्स्ट बनने वाला है वो क्या बनने वाला है, और इसमें आप खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं और जिसको भी जवाब हो खुद की खुद की तरफ से आप इसमें कमेंट भी कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ ये क्या बनेगा आपको बताना है, और ये भी बताना है कि इसमें आगे जो इसको बैलेंस करने के लिए जो आगे नंबर आएगा मॉलिक्यूल का वो कितना आएगा। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि इसका बनेगा सोडियम क्लोराइड बन जाएगा, यानी आपका जो सॉल्ट होता है वो आ जाएगा। और इसमें अगर बात करें हम यहाँ पर तो NaCl हो जाएगा, और यहाँ पर Cl के दो है और Na के नहीं है तो टू, टू NaCl हो जाएगा। ये मैंने आगे इसका आंसर बता दिया। अभी आपका आगे आएगा एम, एम जी और एफ, तो ये आपका रहेगा एम जी एफ, और इसमें आगे आपका आगे इसके टू आ जाएगा। मैग्नीशियम और फ्लो, फ्लोरीन है ये, और ये एल्यूमिनियम और फ्लोरीन है, और इसमें भी आपका आगे टू आएगा। आप देख सकते हैं ये NaCl है। अब यहाँ पर इसमें एम जी एफ और उसके बाद ए, ये सारे आ गए नंबर्स। अब आप देख लीजिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पर NaCl आपका ऐसे हो गया बैलेंस में, और एम जी एफ आ गया है, एम जी एफ में एफ के आगे टू है। बिल्कुल बैलेंस करके रखना है दोस्तों, बैलेंस करके बनानी है ये। Now balance them. अब देखिए अभी इसको बोला गया है बैलेंस करिए, अभी तो आपने सिंपल इसको बना दिया है, मतलब कि आप देखेंगे तो जो आपका ए एल एल्यूमिनियम और यहाँ पर फ्लोराइन जो बनाएगा वो ए, ए एल एफ थ्री बनाएगा, यानी कि फ्लोरीन के तीन मॉलिक्यूल बना देगा वो। तो इस वजह से जब ये बैलेंस होके आएगा तो इसमें आपके ए आई के आगे कितने, ए एल के आगे कितना आना चाहिए, तो ए एल के आगे आपका आना चाहिए यहाँ पे, यहाँ पर थ्री हो गए हैं। तो अगर आप यहाँ पे कुछ नहीं लिखते हैं तो आपको लेफ्ट साइड में बैलेंस करना होगा, तो आपको यहाँ पे टू लिखना है, जिससे और यहाँ पर ए, ए एल के आगे भी टू लिखना पड़ेगा, जिससे कि टू ए एल हो जाएंगे और यहाँ पर सिक्स ये हो जाएंगे, और एफ, एफ टू के आगे थ्री लिखना होगा। जैसे एन ए सी एल में टू लगा दिया, आगे बैलेंस हो गया। एम जी एफ के अंदर अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे एन ए के आगे टू लगाया गया जिससे कि ये बैलेंस हो। देखिए यहाँ पे मैंने बोला यहाँ पे थ्री आ जाएगा। अब सेकंड वाली बैलेंस्ड है, थर्ड वाले में आपका यहाँ पर इस अब दोनों के आगे टू टू आने वाला है, आप देख सकते हैं यहाँ भी टू आ गया, यहाँ भी टू आ गया। अब डिकम्पोजिशन रिएक्शन की बात करते हैं, सिंथेसिस हो गई है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन एग्जांपल NaCl हो जाता है, NaCl decomposition reaction में आता है। अब अब देखिए सपोज डिकम्पोजिशन मतलब नाम से समझ आ रहा है कि जो बनी हुई reactions है, यानी जो कॉम्पोजिशन reactions होती है उसका उल्टा हो जाता है। अगर कोई कहे कॉम्पोजिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल दीजिए, तो ये जो रिएक्शन अभी आपको दिखा रहा हूँ इसी को उल्टा कर देंगे तो वो आपका डी कॉम्पोजिशन रिएक्शन होगा, डिकम्पोजिशन हो जाएगा, वो जो बनी हुई चीज़ को तोड़ देना। जैसे NaCl आपका बन चुका है उसको हम ब्रेक कर देंगे Cl और Na में।
जैसे कि ए बी को हमने ए और बी में डिवाइड कर दिया। डीकम्पोजिशन रिएक्शन हम समझ लेते हैं एग्जांपल के तौर पर। H G O, H G O के एग्जाम्पल लिए हमने यहाँ पर। तो एच जी जो है, एच जी के हम यहाँ पर दो मॉलिक्यूल लेंगे, दो ही हम ऑक्सीजन के लेंगे। तो एच जी ओ को हम यहाँ पर तोड़ देंगे एच टू एच जी में और ओ टू में। अब मैं आपको बता दूं, ये जो टू आगे आता है ना दोस्तों, जैसे कि एच जी ओ के आगे टू आ रहा है, एच जी के आगे टू आ रहा है, तो ये सब आपका बैलेंस होने के मतलब आपको बैलेंस करना होता है, ये बाद में आता है। पहले आपका सिंपल जो आपका एलिमेंट होता है, मतलब जो आपका केमिकल होता है उसका ही नाम होता है, वही चीज़ होती है। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन हो चुकी है हमारी। वो इसके आगे single Displacement क्या होता है, जैसे कि जिंक और जिंक और क्लोराइड की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे, सी यू सी एल की बात करेंगे और यहाँ पर जिंक की बात करेंगे। इन दोनों को ये एग्जाम्पल है, जैसे कि इन दोनों को मिलाया हमने, जिंक को मिला दिया और सी यू सी एल टू को मिला दिया है। single Displacement है, मतलब आप समझिए इसमें क्या होने वाला है। ये जो रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट मतलब single Displacement मतलब कि एक ही जी, एक ही चीज़ की, एक ही केमिकल का डिस्प्लेसमेंट होगा। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसको मिला के जो भी बन रहा है, यहाँ पे इन्होंने करा क्या है, जिंक के एक मोल को, एक मॉलिक्यूल को इन्होंने सी यू के साथ बदल दिया है, बाकी सारा कुछ सेम है, सी यू अपना अलग हो जाएगा। ये केमिकली होता है दोस्तों, ये सिर्फ ऐसे ब-, बताया नहीं जा रहा इस तरीके से। आप केमिकली जब इस चीज़ को करेंगे तो ऐसा ही होगा। C L, C U C L two को, यानी कि सी यू और सी एल के दो मॉलिक्यूल को और इसके साथ जिंक को मिला देंगे तो जिंक आ जाएगा सी एल टू के साथ, यानी दो क्लोराइड, क्लोर, क्लोराइड के साथ, दो मॉलिक्यूल ऑफ क्लोराइड के साथ आ जाएगा और सी यू यानी वो अलग चला जाएगा। थोड़ा और आगे चलते हैं, ए बी प्लस सी है, तो सपोज मानी ए, मान लीजिए ए बी है प्लस सी है, तो यहाँ पर ए सी हो जाएगा और बी अलग हट जाएगा। जिंक वाज ऑक्साइड, जिंक जो है went from neutral zero to plus two. जब जिंक जो है जिंक ऑक्साइड होता है, जब वो न्यूट्रल होता है जीरो से प्लस टू तक। सी यू जो होता है वो वाज रिड्यूस्ड व्हेन, जब वो प्लस टू से जीरो पे आता है, मतलब कि सी यू जो है यहाँ पर क्या हुआ है, सी यू जो है वो रिड्यूस हो चुका है। मतलब आप देखेंगे यहाँ पर किसको, अपने आप को कौन हटा रहा है, सी यू हटा रहा है ना, तो सी यू अपने आप को रिड्यूस कर रहा है यहाँ से। वेंट जब वो प्लस टू था और अब वो जो है न्यूट्रल यानी जीरो पे आ गया। सिंगल डिस, सिंगल रिप्लेसमेंट, अब देखिए डिस्प्लेसमेंट समझ लिया, अब रिप्लेसमेंट समझिए। डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या हुआ, हमने एक चीज़ को हटाया और दूसरा अलग हट गया। रिप्लेसमेंट क्या होगा, उस चीज़ को वहां से हटाया और खुद अपनी जगह ली, मतलब सेम आपने हमारी जगह ली, हमने आपकी ली, सेम इस तरीके से होगा। ये सिंगल रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट अलग होता है, डिस्प्लेसमेंट अलग होता है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि एच टू ओ है, एच टू ओ के दो मॉलिक्यूल है हमारे पास, लिथियम के भी दो हैं, तो लिथियम एच टू ओ और लिथियम मिलेंगे यहाँ पर, दोनों अपने दो दो मॉलिक्यूल के साथ आएंगे। लिथियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा एल आई ओ एच और हाइड्रोजन अलग हो जाएगा। तो इसमें बना कैसे, जैसे कि एल आई था आपका, इसमें आपका हाइड्रोजन भी गया, हाइड्रोजन का एक मॉलिक्यूल चला गया, ऑक्सीजन का भी एक चला गया और एक अपना हाइड्रोजन ऐसे ही रह गया, तो ये हो जाएगा single replacement. Write and balance the following single replacement reaction. अब आपको बैलेंस करनी है, जैसे ये देखिए जिंक है प्लस एच सी एल है, यानी हाइड्रोक्लोरिक acid है, हाइड्रोक्लोराइड है, हाइड्रोक्लोराइड रहेगा ये और इसके अंदर जिंक रहेगा, तो जिंक जेड एन सी एल हो जाएगा सी एल टू और एच टू अलग हो जाएगा। तो इसको अगर बैलेंस करेंगे तो आप आगे बता सकते हैं। इसमें मेरे को जहाँ तक लग रहा है इसको बैलेंस जब करा जाएगा तो एच सी एल के आगे टू आ जाएगा, जिससे कि सी एल टू वहाँ पर है तो यहाँ पर एच भी दो हो जाएंगे और अब एच यहाँ दो हो गए हैं तो उस साइड में तो दो ही है। सी एल के आगे यहाँ पर हमने टू लगाया है लेफ्ट साइड में, एच सी एल के आगे जब टू आएगा तो यहाँ पर सी एल तो चलो बैलेंस हो गया लेफ्ट हैंड में, राइट हैंड में भी बैलेंस हो चुका है सी एल, लेकिन एच टू राइट साइड में टू है ले, और लेफ्ट साइड में यहाँ पे वो भी बैलेंस हो गया। जिंक में आप देखेंगे तो जिंक में एक ही है, मतलब मैं जेड एन सी एल के सी एल टू के आगे टू लगाता हूँ तो जो सी एल टू है वो हो जाएगा फोर, तो मुझे एच सी एल के आगे फोर लगाना पड़ेगा और इधर टू लगाना पड़ेगा। मतलब मैं समझाता हूँ, यहाँ पर जिंक के आगे टू आएगा, एच सी एल के आगे फोर आएगा, जिससे कि सी एल फोर हो जाएंगे, यानी कि जेड एन लेफ्ट हैंड में जेड एन के आगे टू है, एच सी एल के आगे फोर है और जेड एन सी एल के आगे टू है और एच टू सिंगल रहेगा। लेकिन यहाँ पर हुआ उल्टा है, देखिए एच सी एल के आगे इन्होंने दो लगाया है तो यहाँ पे इन्होंने हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बैलेंस कराया है, क्लोराइड भी, क्लोरीन भी बैलेंस कर दिया। लेकिन अब जेड एन की बात आती है तो जेड एन भी हम देख रहे हैं दोनों साइड में बैलेंस है, तो ये बैलेंस हो जाएगा। थोड़ा कंफ्यूजन था जो मैंने आपको भी बताया। अब N A C L plus F हो जाएगा, तो इसमें आप देखिए तो, अ, यहाँ पर एन ए एफ और सी एल टू हो गया है, तो यहाँ पर अभी बैलेंस नहीं है, इसको आपको बैलेंस करना है सेकंड वाली को। थर्ड वाली को भी आप देख लीजिए यहाँ से, सेकंड वाली को बैलेंस करने के लिए एन ए सी एल के आगे टू लगेगा, जिससे कि यहाँ पर आप राइट हैंड साइड में आप एन ए के आगे अगर टू लगाते हैं तो एन ए बैलेंस हुआ, एफ भी बैलेंस हो गया, सी एल टू था और सी एल टू, यानी कि आपको, आपको एन ए एफ के आगे टू लगाना है। ये आपका ए, ए एल्यूमिनियम रहेगा, ए एल एल्यूमिनियम, उसके बाद सी यू रहेगा, उसके बाद सी यू एन ओ थ्री. ये एक, अब यहाँ पर देखिए लिखा होता है कि कौन सी चीज़ जिंक जो होता है वो सॉलिड होता है, आपको पता है, और कुछ लिक्विड होती है, कुछ सॉलिड होती है, कुछ गैस होती है, कुछ एक्वस होती है। तो जो एच सी एल होता है वो एक्वस है। अब इसमें बात कर लेता हूँ A L C U N O three, ये जब बनेगा तो सी यू अलग हटेगा और A L, A L N O three यहाँ पर बन जाएगा, ब्रैकेट क्लोज और फिर थ्री आगे और इसमें लगेगा।
ये क्योंकि ये बनता ऐसा ही है, इस वजह से इस, ये होती है चीज़ें। अगर बात करें इसमें बैलेंस करने की तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एन ओ थ्री, अ, जो है यहाँ पर दो हैं, तो यहाँ पर और लेफ्ट राइट साइड में थ्री है, तो हमें यहाँ पर ए एल के आगे राइट साइड में टू लगाना होगा जिससे कि वो सिक्स हो जाएंगे। और यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में हमें और ए एल के आगे कितना लगेगा, देखिए यहाँ पर थ्री लग गया लेफ्ट हैंड साइड में, तो थ्री इसके आगे लगते ही और इधर टू लगेगा। जैसा मैंने आपको बताया, आप देख लीजिए यहाँ पर ए एल दो थे, अब लेफ्ट हैंड साइड में भी ए एल के आगे टू आ जाएगा और इधर राइट हैंड साइड में सी यू के आगे थ्री आ जाएगा। ये बैलेंस हो गया। डबल डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एम जी ओ और सी ए, कैल्शियम और यहाँ पर एस है, एस किसी एलिमेंट का नाम होता है, एस सोडियम को बोलते हैं, नहीं सोडियम को नहीं बोलते हैं, सल्फर को बोलते हैं। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा एम जी ओ और सी ए एस। तो यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट किसके बीच में होने वाली है आपको बताना है। डबल डिस्प्लेसमेंट ये होगी, एम जी ओ में से कोई एक चीज़ हटेगी वहाँ पर, सी ए एस में से कोई एक चीज़ वहाँ चली जाएगी और, और सी ए एस के अंदर एम जी ओ में से कोई चीज़, अ, दूसरे जगह आ जाएगी। अब आपको बताना है डबल डिस्प्लेसमेंट रहेगा, आपको बताना है कौन सी चीज़ कहाँ आ रही है। देखिए एम जी एस हो गया है और सी ए ओ हो गया है। जैसे A B plus C D था तो ए डी हो गया है और बी सी बी हो गया है। Think about it like foil, foiling in algebra. First and last ions go together, मतलब शुरू के और आखिरी के जो आयन है वो एक साथ चले गए, प्लस इनसाइड आयन जो अंदर थे गो टुगेदर, वो और जो अंदर आयन थे वो एक साथ चले गए। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, जैसे कि ए जी एन ओ थ्री है और एन ए सी एल है, तो इसमें जो बाहर के थे यानी कि आपका ए जी और ए जी एन ओ थ्री और एन ए सी एल है, तो बाहर बाहर के एक साथ आ जाएंगे। यानी जो आपको दिख रहा है, जैसे कि बाहर बाहर से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये दोनों एक साथ आ जाएंगे और ये दोनों एक साथ आ जाएंगे। अनदर एग्जाम्पल आप देख लीजिए, जैसे ये लिखा है के टू एस ओ फोर है और B A N O three bracket close two है, तो इसमें आप अगर देखेंगे तो इसमें क्या होने वाला है, इसमें आपका ये और ये साथ आने वाला है और ये दोनों एक साथ आ जाएंगे। देखिए वही यहाँ पे बन के आया है, देखिए वही इन्होंने बताया, देखिए जो मैंने अभी ड्रॉ करा था वही चीज़ यहाँ पर ड्रॉ करके बताई गई है। प्रेडिक्ट द प्रोडक्ट, अब आपको प्रैक्टिस करनी है इसकी, फिर बताने हैं। खुद आप अपना वीडियो को पॉज करके कर लेना अगर आपको प्रैक्टिस ही करनी है, बाकी तो आप आगे देख ही सकते हैं। H C L plus A G N O three की अगर बात करें तो इसमें आपको बताना है कि क्या प्रोडक्ट आने वाला है और क्या चीज़ कैसे होने वाली है।
अब देखिए इसका प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं दिया गया है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आपको बताने हैं कमेंट में कर करके क्या क्या इसके आंसर्स हो सकते हैं, फिर हम इसको डिस्कस कर लेंगे आपके रिक्वायरमेंट के बेस पर। अगर इस पर डिमांड रहेगी तभी हम इसको डिस्कस करेंगे इसके सॉल्यूशंस को। चलिए आगे चलते हैं, Combustion reactions की बात करते हैं। फायर ट्रायंगल, यहाँ पर ऑक्सीजन O2 है और हीट आप देख रहे हैं ऑक्सीजन और यहाँ पर हीट, केमिकल रिएक्शन जो बन रही है फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट, मतलब कि ऑक्सीजन से O2 से और हीट से जब केमिकल रिएक्शन होती है तो वो फ्यूल बनाती है, इसको Combustion रिएक्शन कहते हैं। Hydro, hydrocarbon reacts with oxygen, यानी कि हाइड्रोकार्बन हीट को कहा जाता है, जिसके अंदर जो है हाइड्रोकार्बन होती है उसके अंदर रिएक्ट विद ऑक्सीजन, अगर वो ऑक्सीजन गैस के साथ रिएक्ट करती है तो, तो वो बर्न, वो तो बर्न, तो जल, जल जाएगी ना। आप समझिए अगर हीट है कोई और ऑक्सीजन है तो वो दोनों तो भाई जल जाएंगे, Combustion होगा वहाँ पर तो वो बर्न होगा, उसको बर्निंग कहेंगे। और in order to burn some time you need the three things in the fire triangle, fuel, hydrogen, hydro. अब देखिए कोई चीज़ जल, जल रही है तो उसमें आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी, ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी, फ्यूल जैसे कि हाइड्रोकार्बन एक फ्यूल हो गया, हाइड्रोकार्बन ही नहीं और भी फ्यूल होते हैं, यहाँ पर हाइड्रोकार्बन हमने लिया है, हाइड्रोकार्बन है, ऑक्सीजन है, और something to ignite the reaction spark, combustion reaction. आप देखिए यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड डिटेक्टर, जैसे कि इन जनरल अगर सी एक्स है, एक्स वाई आप समझ लीजिए उसके मॉलिक्यूल है, आप जो भी हो इसमें कार्बन के और हाइड्रोजन के जो भी हो, उसके बाद ऑक्सीजन के दो है तो ये सी ओ टू बना देगा और एच टू अलग बना देगा। अभी आपको बताना है एक्स और वाई क्या होगा भाई, तो आप देख लीजिए सी ओ टू है ना, तो यहाँ पर ऑक्सीजन, तो यहाँ पर, यहाँ पर सी के आगे एक्स में टू आने वाला है, एच के आगे भी टू आएगा। देखते हैं क्या आता है। Products are always carbon dioxide हमेशा जो है आप कितने भी, अभी यहाँ पे ये बताया गया एक्स और वाई में आप जितने मर्जी भी ले लीजिए, मतलब एक्स और वाई, एक्स और एच के, और सॉरी सी और एच के, यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन के आप जितने भी मॉलिक्यूल ले लीजिए, वो जब कंबाइन होके ऑक्सीजन के साथ जो भी बनाएंगे तो वो कार्बन डाइऑक्साइड अलग बनाएंगे और वाटर अलग बनाने वाले हैं। Although incomplete burning does, uh, does cause some, some byproducts like carbon monoxide. Combustion is used to heat homes and run automobiles. Octane as in gasoline is सी एट और एच एटीन। मतलब अगर बात करें combustion कहाँ यूज़ होता है, जैसे कि घर में आप हीट कर रहे हैं, कुछ भी जला रहे हैं, आप गैस को यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो व्हीकल्स होते हैं, ऑटोमोबाइल्स होती हैं, व्हीकल्स होती हैं, कार्स होती हैं, या कोई भी व्हीकल होगा, तो वो जो है वो उसमें वो combustion रिएक्शन के हो रही है उसके अंदर, उसके, उसके रनिंग के प्रोसेस में, जो कि ऑक्टेन, ऑक्टेन बना रही है। ऑक्टेन मतलब हो जाता है कार्बन के आठ अगर वहाँ पे मॉलिक्यूल है तो वो हो जाएगा ऑक्टेन। और ऑक्ट, और उसमें सिंगल बॉन्ड, मतलब कि कार्बन अगर हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड बना रहा है ना, तो वो एन आएगा, तो इसलिए उसको ऑक्टेन बोला है, ना कि ऑक्टीन और ऑक्टाइन। ये चीज़ें बाद की है, हम फिर कभी इसको क्लियर करेंगे। Single bond, double bond, triple bond, ये आपका होता है। यहाँ पे एग्जाम्पल आ गए हमारे पास combustion का, C five H twelve plus O two, तो ये बनाएंगे सी ओ टू। मैंने आपको बोला था कि ये कितने भी आपके मॉलिक्यूल हो जाए, अगर कार्बन हाइड्रोजन साथ में है तो वो ऑक्सीजन के साथ मिलके कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन ही बनाने वाले, हाइड्रो, हाइड्रोक्साइड ही बनाने वाले, एच टू ओ यानी वाटर ही बनाने वाले। ये बैलेंस हो गई है। Write the product and balance the following combustion reaction. अब आपको इसको पहले प्रोडक्ट लिख लेना है। प्रोडक्ट में बिना कुछ सोचे आप सी ओ टू अलग लिख दिया, लिख दीजिए और एच टू ओ अलग लिख दीजिए। अब, अब यहाँ पर देखेंगे तो सी ओ टू है, तो यानी कि अब हमारे पास सी यहाँ पर वैसे दस थे और हमने यहाँ पे सी ओ टू करा है, तो हम सी ओ टू के आगे कितना लिखने वाले हैं, टेन लिखने वाले हैं, जिससे कि सी ओ टू राइट साइड में बैलेंस हो जाएगा, कार्बन बैलेंस हो जाएगा और ऑक्सीजन जो हो जाएगा वो हो जाएगा बीस। अगर हम बात करें प्लस उसके बाद हम क्या लिखने वाले हैं, एच टू ओ, तो जिसमें ऑक्सीजन टू हुआ है और और ऑक्सी, ऑक्सीजन जीरो है, ऑक्सीजन वन पे है और हाइड्रोजन टू पे है, तो एच टू ओ में हम एच के आगे क्या लिखने वाले हैं, तो ये आपको आगे बताना है। State the type and predict the product, इनके प्रोडक्ट भी आपको बताने हैं। तो यहाँ से हमने सारे रिएक्शन समझ लिए, आप देख सकते हैं हमने, हमने सारे रिएक्शन समझे हैं दोस्तों, आप देख लेंगे ये सारे रिएक्शन हमने समझ लिए एग्जाम्पल के साथ। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप रीड करना अच्छे से, बार बार इस वीडियो को देखना, जो समझ ना आए कमेंट में कर देना, हम उसको डिस्कस कर लेंगे फिर कभी नए सेशन लेकर, नए वीडियो को लेकर। और जो प्रैक्टिस के आपके थे वो इसको प्रैक्टिस कर लेना, आप कर सके तो। यही आपको बताना था, मैंने आपको सारा क्लियर कर दिया types of chemical reactions कौन कौन से होते हैं। अ, मिलेंगे आपसे नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।